घर में पधारो गजानन जी, मेरे घर में पधारो घर में पधारो गजानन जी, मेरे घर में पधारो गणिश चतूर थी वो दिन जिस इन लंबोदर का जन हुआ था वो दिन जो भगवान गणिश की प्रतिस्था का सबसे शुप दिन माना गया है वो दिन जिस दिन विनायक की विधी विधान से पूजा अर्चना की जाती है और घर में होता है लक्ष्मी का वास भाक्तों को मिलेगा गजनन का पूण आशिर्वार करनी होगी गड़पती की प्रतिस्चा लेकिन रखना होगा वास्तु का भी द्रत और पूजन करें इस बार गणेश चतुर्थी पर कैसे भगवान गड़िश की पूजा अर्चना करें सबसे पहले तो मनिशा जी इस बार 5 सितंबर 2016 को गणेश चतुर्थी मनाई जा रही है और गणेश चतुर्थी हमारे देश में एक बड़ा तेवार है खास करके महराश्टर में गुजरात में साउथ हिंडिया में इसे बड़ा पब्लिकली बड़ी धुम धाम से मनाया जात जाता है और उत्तर भारत में भी गणेश जी की पूजा दस दिनों तक लगातार चलती है जिस दिन गणपती चतुर्थी होती है उस दिन गणपती जी का आवान अपने घर में किया जाता है यानि की लोग मिट्टी के बने हुए गणपती जी या धातु के बने हुए गणे जी अपनी अपनी सर्धा एवं सामर्थे के उनुसार ला करके उनकी मूर्तियां ला करके अपने घर में ब्राहमन के द्वारा प्रान पर्थिष्ठित करवाई जाती हैं उनका विधी विधान से पंचोप चार पूजन करके या सोड़प चार पूजन करके गणपती जी के मंत दुख हरता है और सारे जीवन में हमें मार्ग दर्शन देने वाले हैं कि गणपती जी को चतुरती वाले दिन अपने घर में विराजमान किया जाता है और उनका विदी विदान से पूजन इत्यादी किया जाता है और पूजन भी बड़ा ही असान है इसमें कोई घवराने वा अरपित करने चाहिए गणेजी को हरी दूब यानि की जो हरी घास होती है जो हमारे हाँ असपास बहुत ज़्यादा पाई जाती है सबी लोग जानते हैं गोला यानि की नारियल गुड विशेश रूप से गणपती जी को पिरी है और परशात की रूप में जो गणपती जी का पिरिये जो हैं वो है मोदक यानि की लड़ू भक्त गण अपनी सर्धा के अनुसार जितनी भी संख्या में चाहें सामर्थे के अनुसार चाहे वो मुक्ती दाने के लड़ू हो चाहे बेशन के लड़ू हो या किसी अन्य पदार्थ के लड़ू गणपती जी को वो भेट वो अर्पित कर सकते हैं और उसी का परशाद अपने परिवार जनों में रिस्तिदारों में मिलने वालों में बाटा जाता है और ये तिवार बड़ी धुम-दाम से अनंचतुरदसी तक गडिश की प्रतीमा को घर में विराजित करते हैं और कुछ दिन घर में रखने के बाद कैसे उनका विसरजन किया जाता है अगर गडिश जी को घर में लेकर आते हैं तो घर की किस कोने में कौन सी दिशा में उनको रखा जाए उनको विराजमान किया जाए North East Direction जो होती है उसे कहते हैं Direction of God यानि परमात्मा की दिशा यदि भग्दगनों आपने गणपती जी की स्थापना करनी है तो घर के इशान कोण में यानि की North East Corner में गणपती जी की स्थापना करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा गनपती जी के मुख के दर्शन गनपती जी के सामने से जो दर्शन होते हैं वो बहुती मंगलकारी बहुती शुब माने जाते हैं इस चतूर्थी का जो दिन होता है उस दिन कुछ लोग व्रत भी रखते हैं व्रत किस तरीके से रखना चाहिए और व्रत रखने से जुड़ी हुई क्या मानेता हैं बहुत ही अच्छा परशन किया आपने कि इस दिन फवास रखते हैं और मैं तो कहता हूँ परतेक महा में जो चतूर्थी आती है जिस भी व्यक्ति के रुजगार में कमी आ रही हो जिस भी परिवार में कोई विसेश रूप से संकट आया हुआ हो और ऐसी समस्या जिसका निजात नहीं मिल पा रहा है किसी भी तरह के उपाय करने के उपरांथ उस पूरे परिवार को मिल करके के तेल का सेवन नहीं करना है आप फलाहार कर सकते हैं ये थोड़ा सा उपवास कठिन होता है क्योंकि इसमें विशेश रूप से बड़े सामर्थे के साथ और बड़े दरड़ विश्वास के साथ गनपती जी का उपवास करना चाहिए हाँ जितने भी लोग गनपती जी का पवास करता है तो उसके जीवन की समस्त बाधाएं समस्त विखन अवश्य ही दूर होते हैं जब घर में हो गनपती का वास तो हर मुश्किल हो जाती है आसान और जब दिन हो गणेश चतूर्थी का और उत्सब हो गणेश पुजन का तो बपा की कृपा पाने का इससे अच्छा मौका और क्या हो सकता है अब आपको बताते हैं चतूर्थी के दिन व्रत और पूजा कैसे करें चतूर्थी के दिन सुभाय स्नान करें निव्रत होकर स्वच्वस्त धारन करें व्रत रखने वाले लादरं के वस्त धारन करें उत्तरदिशा की और देखते हुए श्री गणेश की पूजा करें पल, फूल, रॉली, मॉली, अक्षत, पंचमृत से शी गनेश को स्नान कराएं। गनेश पूजन के दौरान धूब दीव से भगवान गनेश की आराधना करें। तिल गुड के लड़ू और मोदक से भूग लगाएं। शाम की समय ब्रतधारी संकटी गनेश चतूर्थी की कथा पड़ें। इस दिन गरीबों को दान करें तिल गुड के लड़ू, कंबल या कप्ड़े दान दें। विग्न हर्ता, बुद्धी प्रदाता, लक्ष्मी प्रदाता, गनेश को प्रसंद करने का ये ही सही समय है। गनेश जी का ये पूजन करने से विद्या, बुद्धी और रिद्धी सिध्धी की प्राप्ती तो होती ही है। साथ ही विग्न बाधाओं का भी समूल नाश हो जाता है। बगवान गणेश रिद्धि सिद्धी के दाता है सबसे पहले पूज़ जाने वाले भगवान है ऐसे में अगर गणेश चतूर्थी के दिन भवतो परिन की कृपा होती है तो इससे अच्छा कुछ नहीं अब आपको बताते हैं गणपती को मोदक का भोग क्यों लगाया चाता है तो 33 करोड देवी देवताव में सबसे प्रथम परम पूजय भगवान श्री गणेश है विद्या बुद्धी और ग्यान के दाता जिनोंने समय समय पर अपने ग्यान और बुद्धी के बल पर बड़े से बड़े संकट का हल निकाला यही तो महिमा है गणपती की उनके सामने जिसने भी शीज जुखाए भगवान ने सदा ही उसे संकटों से उभारा चाहे भक्त हो या भगवान अपने बौधिक शमता की वज़ा से भगवान गणेश सभी देवी तेपताव में परम पूझनिय दाता माने गए हैं और संसार के सबसे धनी माने जाने वाले कुवेर के एहंकार को भी चूर चूर किया पुराणों के अनुसार एक बार कुवेर अपने धन के भंडार को देखकर इतराने लगे उन्होंने सोचा कि मैं इतना धनवान हूँ ये लोगों को पता कैसे चले इसके लिए कुवेर महराज ने एक भव्य भोज का आयोजन किया कुवेर ने सोचा कि भगवान शिव मेरे अराध्य देवता है वो इस भोज में आ जाए तो मेरा मान और बढ़ जाएगा यही सोच कर कुवेर के लाश वहुच गए कुवेर ने भगवान शिव और देवी पारवती को भोज में निमंत्रन दिया भगवान शिव कुवेर के मनुभाब को समझ गए और कुवेर के एहंकार को दूर करने की योजना बना दी शिव जी ने कहा कि वो तो भोज में शामिल नहीं हो पाएंगे लेकिन गणेश जरूर भोज में शामिल होंगे भगवान गडेश समय पर कुवेर के भूज में पहुच गए गडेश जी ने कहा कि उन्हें तीज भूख लगी है जल्दी भूजन का प्रबंद करे कुवेर ने अपने धन का प्रदशन करने के लिए गडेश भगवान को सूनी की थाल में भूजन दिया गडेश जी ने जल्दी भूजन को खत्म कर लिया और भी भूजन की मांग की इस तरह से कुवेर भूजन परोस्ते जाते और भगवान गडेश भूजन खाते जाते ऐसे में हजारों लोगों के लिए बना भूजन खत्म हो गया लेकिन गडेश जी का पेट नहीं भरा आखिरकार गडेश जी कुबेर की रसोई में पहुँच गए और जो कुछ रसोई में था उसे भी खा लिया इसके बाद जब भगवान ने कुबेर से और भोजन की मांगी तो कुबेर शमा मांगने लगे ऐसे में गडेश जी ने कहा कि कुबेर जब तुम्हारे पास भोजन का प्रवन्ध ही नहीं था तो भोज पर क्यों बुलाया क्रोध में गडेश जी ने विराट रूप धारन कर लिया ऐसे में अपनी जान को खत्रे में देख कुबेर ने महादेव और मापार्वती से गुहार लगाई तबी भगवान शिव मापार्वती के साथ वहां प्रकट हुए और कुबेर को उनके एहंकार पर सबक सिखाया भगवान गणेश की भूग को शान्त करने के लिए मापार्वती ने उन्हें अम्रित से तयार दिव्य मोदक दिया जिसके बाद से भगवान गणेश की भूग शान्त हुई और यही वज़ा है कि कोई भी पूजा क्यों ना हो कोई भी आयोचन क्यों ना हो भगवान गनेश को उनके प्रिये मोदक का भोग जरूर लगाया जाता है तो कारिकर में वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद पुरंत लोटते हैं घर में पधारो गजानन जी मेरे घर में पधारो भारत में काफी ज्यादा देखने को मुलती है यहाँ पर लालबाग के राजा की पूजा एहम रूप से होती है लालबाग के राजा के दर्शन सबसे एहम है साल बर भक्तों को रहता है इनका इंदिजार तब राजा लगाते हैं अपना दर्बार प्रजा करती है उनका सतकार फिर राजा करते हैं सब का उधार विशाल है विग्नहरता का अफ्तार और अद्भुद है भगवान गणेश का रूप चक्र, शंकधार, भगवान गणेश के प्रतिमा भक्तों का मन मोह लेती है यहां राजा का होता है राशी शिंगार और राजाओ जैसा सज़ता है गणवती का दर्बार करोवों की संख्या में है लालबात के राजा की प्रजा हड़ दिन, लाखों की तदात में श्रधालू अपने कस्चों को लेकर आते हैं बपा के दर्शन करने के लिए यहां भक्तों की दो कतारे लगती है एक राजा के दर्शन करने वाले भक्तों की और दूसरी अपने परमपरा है या जो अपनी शरीर की जो मैल और उप्टन से जो उनसे उत्रा तो उन्होंने उसका शक्ती का आवहान करके गणपती जी का निर्मान किया था और वो सजीव रूप में हो गये थे और उन्होंने कहा था कि मा मैं हर पर तरहें से आपकी रक्षा के लिए तयार हूँ तो मा पार्वती ने उन्हें अपनी रक्षा में उन्हें अपने द्वार पर खड़ा कर दिया था तो जब से ही गणपती जी का उत्रण दीवस माना जाता है मानेता है कि गणपती चतुर्ती वाले दिन ही वो उत्पन हुए पर साथ में एक मानेता और भी है कि भगवान शिव उस समय आ रहे थे और मा पारवती अंदर सनान इत्यादी कर रही थी और गणपती जीने इस सीज का विरोध किया यानि कि भगवान शिव को भी उन्होंने नहीं आने दिया और एक बहुती भेंकर युद्ध उन दोनों में ह अखिरकार भगवान शिव जो है आती शक्ति का परदर्शन करते हुए उनका सिर काट दिया गया और उनका सिर काटने पर उनका सिर धर से अलग हो गया उसके बाद जब मापारवती को इस बात का पता लगा तो वे बड़ी करोधी तो ही और उन्होंने कहा जैसे भी हो मुझ जो है काट करके गनपती जी पर लगा दिया जब से उनका जो मस्तक्ष है वो बिलकुल हाती का जो सिर है वो लगाया जाता है जिसमें सून्ड होती है ये भी एक कथा मानी जाती है कि इस दिन जब से ये सिर लगाया जुद के बाद वो गनपती चतुरती है तो थोड़ा सा वि का संचे नहीं और एक मानेता है हमारे देश में सनातम धरम में कि गणपती जी के प्रकाट्य दीवस के रूप में जो भी कोई वेक्ति गणपती जी की अराधना करता है साधना करता है मंत्र उपचार करता है या किसी भी तरहें कि मंत्र के उपचार के माध्यम से गणपती जी की सेवा राधना करता है तो उन्हें पूरे वर्ष भर उनके जीवन में विघन नहीं आते पूरे वर्ष भर उनको जीवन में तरक्की उनती मिलती है यानि की आपके जीवन में भी मित्रों भक्तगणों अगर किसी परकार की कोई समस्या है कोई तरक्की नहीं हो रही उनती न तो आप अवश्य ही गणपती जी की स्थापना अपने घर में करें अब आपको बताते हैं गड़ेश चतूर्थी से पहले किस तरह से भगवान गड़ेश की छोटी और बड़ी कई सारी मूर्तियां बजारों में दिखनी शुरू हो जाती हैं और मूर्तिकार किस तरह से उनकी प्रतिमाय बनाते हैं गड़ेश चतूर्थी के कई दिन पहले ही बजारों में छोटी बड़ी गड़ेश प्रतिमाय नजर आने लगती हैं पिछलिए जानते हैं मूर्तिकार कैसे गड़ेश प्रतिमाय तयार करते हैं गड़ेश चतूर्थी के दिन बहुत सारे जो चूटी-चूटी जो मूर्तिया है भगवान गड़ेश जी की दिखाई देती है मंदीरों में और घरों में लेकिन गड़ेश चतूर्थी से पहले किस तरीके से मूर्थिया बनाई जाती है और कैसे उनको अलग-अलग छोटे बड़ी अलग-अलग शेप दी जाती है हमाई साथ एक मूर्तिकार है वो हमें बताएंगे कि किस तरीके से जो मूर्तिया है गणेश जी की वो बनाई जाती है और उसमें किन रंगों का इस्तेमाल किया जाता है आप मूर्ति यह फ़र्मा यह यह इसमें सपोर्ट बन जाती इसमें पी ओपी डालते घोल के तो मूर्तित तयार होती है इसमें अच्छा तो यह पूरी जो शेप है भगवान गटेश जी की ए वह पूरी कि पूरी आ जाती है इसमें थोड़ा साइसको अप्रैंट से दिखा ये जी उ सके बाद जो है यह गड़िशी की पूरी शेप ले लेते हैं अच्छा ये अंदर ये पूरा एक पूरा आप देख सकते हैं यह और यह फर्मा है इसके अंदर ये डिजैन होती है इसका पीस में भी दिखा रहा हूं आपको यह पौन इसले वाड़ा पीस है यह वाड़ा सुका कि इसको पेंटिंग करी जाती है फिर मार्केट में बेशते हम इतने की है मूर्ति यह सौर रुपे की अभी इसमें और भी पेंट होना बाकी है या हो चुका है इसमें भी गोल्ड कलर बाकी है थोड़ा सा आख वगेरा बनेंगा नाकुन पालिस होगी इसके बाद एक प्लेट तयार हो जाएगी आदे गंटेम तयार हो यह सौर पे में आप अपने घर गनेश जी की मूर्ति ले जा सकते हैं ठीक रिजनेबल प्राइज है लेकिन यह कैमिकल से बनी हुई है तो थोड़ा साप सोच सकते हैं क्योंकि क्यामिकल वाली मूर्तियां कहीं ना कहीं हमा प्लेट यह पीछे भी हम कुछ मूर्थियां देख रहें यह आपका कलर है यह जो कलर है इस तरीके साप कलर करते हैं मूर्ति पर करके दिखाए ज़रा कर दो कर दो कि यह लाल पेंटिंग यह नाखुन के लिए काम आती है जैसे नाखुन बनाय जाते हैं यह चोटा सब्सक्राइब आपर चुहाई बोलते हैं मुशक बोलते हैं गड़ेश जी का और पूरी तरीके से यह मूर्ति है गोल्डन कलर किया हुआ है इनके अभूश्रों के लिए और रेड कलर नेल पेंट के लिए किया जा रहा है आखों पें ब्लैक कलर किया जा रहा है और और पूरे जो तरीके से ने पुलतब्स होने से रहा है यव मद्स कटमोल संधी का पुलती कलर्वें अब यह मूर्तियी तरीके से बनी नहीं है चाफ जोता साफ दिखाया दे रहा है अच्छा अलग से हैं इसके मुशक अच्छा वह अलग से दिख रहे हैं तो ये जो है बाकी जो इनके आभुशन है उसको किस रंग से रंगा जाएगा इसके लिए आप अलग से फोटो भी देखते हैं यह फोटू भी मेरे पास और साइड में यह चोटी-चोटी मूर्थियां भी रखी हुई है काफी बड़ी मूर्थी है तो यह एक छोटी मूर्थी है यहां पर यह जानती है कितने तक क्या रेंज होगा इस मूर्थी का यह हो रंगते हो फिर एकी बार में सबके जो अभूशन है वो रंगते हो एकी बार में सब चीज होते हैं नहीं यह 5-6 दिन लग जाते हैं इसमें पैंटिंग होने में तियार भी तो होता है और मेहनत भी बहुत है इसमें तो लगती भी मेहनत करते हैं सारे दिन पसीने और क्या कर तो कारेकर में हमने आपको बताया कि किस तरीके से गणपती की पूजा अशना करें और उनसे पाएं बुद्धी का वर्दान अब मुझे दीजी इजाजत गणपती बपा मोर्या